साथियों ये देश का सौभाई ये रहा है कि हमारे यहां गंगाजी की सफाई का भियान सामप्रदाइट्टा की नजर से नहीं देखा गया इसमें एक दर्ष्टी परियावरण की भी रही माना गया कि चलिए परियावरण से जुड़ा कोई अच्छा काम हो रहा है संप्रदाइट्टा का रंग नहीं रंगा उसे वैसे ही अयोध्या में हो रहे राम मंदिर के निर्मान को लेकर काशी में हो रहे कारियों को लेकर प्रयाग राज में हो रहे कामों को लेकर एक दूसरा पक्ष भी मैं आज देश के सामने रखना चाहता हूँ और ये उन लोगों के लिए जानना जरूरी है जो आयद्या, काशी, मथुरा, प्रयागराज, केदारनाथ, बद्रिनाथ, यहां हो रहे सब कामों को सामप्रदाइग नजर से देखते हैं साथियों, अगर मैं कोरोना से पहले की बात करूँ, तो दो साल पहले, 2019 में, मुस्लिमों के पवित्रस्थान मक्का में, दो करोड से जादा लोग हज करने लिए, उम्रा करने के लिए गए थे इसी तरह, इसाईयों के पवित्रस्थान, वेटिकन सिटी में, दो साल पहले, 2019 में, करीब करीब एक करोड लोग, वहां के चर्च और मुजियम को, और पोप के दर्शन करने के लिए गए थे इन देशों ने, वहां पर आने वाले भक्तों के लिए, बैतरीन सुविदाएं तैयार की हैं, आदूने की व्यवस्ताएं बनाई हैं, लोगों को वहां पर रहने की दिक्कत ना हो, कनेक्टिविटी की परिशानी ना हो, हर तरफ साब सभाई हो, इसका बहुत ध्यान रखा जाता है, लेकिन भारत में, अगर हम उसी दिसा में कुछ काम करें, लोगों की सुविदा की चिंता करें, नागरीकों की भलाई के लिए काम करें, तो इनको वो शाष्ठाम प्रदाइक चस्मों से ही देखने की कोशिश करते हैं, आप खुद रेक रहें, काशी, विश्वना, दाम, परियोजना के बार, वहाँ आने वाले भक्तों की संक्या इतनी बढ़ गई है, इतनी बढ़ गई है, कि वहाँ गरीब से गरीब को, अब रोजी रोटी के नए आउसर मिल गए हैं, जो आने वाले लोग हैं, उनमें आस्था भी है, और ये नया परिवर्ता नया, उसका कवतु हल भी है, बनारस में, जो विकास के काम हो रहे हैं, वो काशी वार इस्ठेत्र की एकोनोमी को बढ़ लेंगे, और प्रयाज राज के लोग तो हर कुछ साल में देखते हैं, कि जब कुम्ब का आयोजन होता है, तो कैसे उसमें आस्था के साथ, आजी विकाभी जूर जाती हैं, यहां के अने एक लोगों को, रोजी रोटी के अवसर खुल जाते हैं, ऐसे ही, बद्रिनाथ, केदारनाथ में, विकास कारियों के बाद, वहां भी आने वाले लोगों की संग्या बहुत बड़ी है, मुझे भी वहां के मुक्यमिंत्री बता रहे थे, कि कोरोना के पहले, केदारनाथ में अब तक जितने लोग आये होंगे, प्रतिवर्थ, उससे जादार, डबल डबल संग्या में लोग आना शुरू ही, तो पूरे उत्रा खंड की एकोनॉमी चल रही है, भाई यों बेहनों, जब भक्तों की संग्या बढ़ती है, यात्रियों की संग्या बढ़ती है, तुरिष्टों की संग्या बढ़ती है, तो रोजी रोटी देती है कि बने means देती है गरीब से गरीब को काम मिलता है कि नहीं मिलता है शाहर में टेक्सी चलाने वाला हो उसका भी रोजगार बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है रास्ते के किनार पर फूल बेचता है उसके फूल बेचने वाले की भी कमाई बढ़ती है कि नहीं बढ़ती है जो छोटी- चलाते उसको रोद्गार मिलता गर नहीं मिलता है भाईयों बहनों जब यात्रियों की संख्या बढ़ती है तो वहां की पूरी रोजी रोटी तेज गती से बढ़ती है हम जो काम कर रहे हैं पूरा हिंदुस्तान अब उस तरब आने वाला है और यह सारे स्थान आर्थिक गति और इसलिए हमारी सरकार कनेक्टिविटी पर बहुत जोर दे रही है और मुझे बताया गया है कि तीन साल के भीतर ही यह जो हमारा प्रयाग राज एर्पोर्ट अभी भी बना और हमें कम समय में बनाया समय से पहले बना दिया प्रयाग राज एर्पोर्ट में दस लाग से ज़्यादा यात्रे को ही आवाजाही हो चुकी है भाईयो लगनव और भारानसे के बाद आज प्रदेश में ये आंकड़ा छुने वाला प्रयाग राज हमारा तीसरा एर्पोर्ट बन गया है साथ यो बात एर्वे कनेक्टिविटी की हो हाईवे कनेक्टिविटी की हो वाटर्वे कनेक्टिविटी हो या रेल्वे कनेक्टिविटी की हो हम उत्तर प्रदेश के हर हिस्से को जोड़ना चाहते है योगी जी की सरकार इसलिए ही यूपी में आधुनिक एक्सप्रेस वे बनवा रही है नए एरपोर्ट बनवा रही है इन विकास कारियों की गती ना रुके इसके लिए डबल इंजिन की सरकार बनने जरूरी है